सबको मेरा प्रणाम है, नमस्कार है। प्यारे बच्चों, BSPHCL की बहाली आने वाली है, क्योंकि नीतीश कुमार जी ने, आदरणीय चीफ मिनिस्टर साहब ने अपने ऑफिशियल पेज पर इस बात को का पोस्ट किया है। ये वाला जो पोस्ट है ये उन्हीं का है, बिजली विभाग में 4000 पदों पर होगी नियुक्ति। तो बिहार सरकार नियुक्ति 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 बहार ला दी है, बिहार में बहार है, क्योंकि अब की बार नीतीश सरकार है। अभी जो है, अभी जो उपलब्ध है वो नीतीश जी की सरकार है, और उसमें 4000 प्लस सीट जो है वो बिजली विभाग में देने का काम सरकार करने जा रही है। बहुत सारे बच्चे हैं जो एएलपी टेक्नीशियन का वेट कर रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं कि एएलपी टेक्नीशियन का अगर 60,000 वैकेंसी निकलता है, आप जोड़ के देखिए 1201 स्टेट पर पड़ेगा, और उस 1200 वैकेंसी में electrician, fitter, electronics, MRAC, wireman, diesel सब एप्लीकेबल होगा। मात्र 1200 वैकेंसी अगर बिहार के खाते में पड़ता है, और यहां तो 4000 वैकेंसी है जिसमें मात्र 1000 वैकेंसी में सब लोग अप्लाई करेंगे, वो भी सिर्फ इलेक्ट्रीशियन वाले, और 3000 वैकेंसी में सिर्फ आप ही आप हैं, यानी सिर्फ बिहार के ही बच्चे हैं। 75% सीट आपका है, 25% सीट आउटसाइडर्स का है, यानी यूआर कैटेगरी सिर्फ आउटसाइडर्स अप्लाई करेंगे, बाकी रिजर्व कैटेगरी में सिर्फ बिहार के बच्चे अप्लाई करेंगे। यानी 3000 सीट अप्रॉक्स आपका होगा और 1000 सीट में सब लोग फाइट करेंगे, जिसमें आप भी फाइट कीजिएगा। तो आप सोच के देखिए कि एएलपी से 10 गुना बड़ी बहाली है ये, क्योंकि ये सिर्फ इलेक्ट्रीशियन के लिए और खास करके गर्ल्स के लिए तो शानदार मौका है, क्योंकि 35% रिजर्व सीट है इसमें गर्ल्स के लिए। यानी आप जोड़ के देखिए चार तिया बारह, यानी चौदह पंद्रह सौ सीट गर्ल्स के लिए रिजर्व है। पिछला बार पांच सात नंबर पे हो गया था, आठ नंबर दस नंबर पे हो गया था लड़कियों का। तो मेरे दोस्त आप खूब मन लगा के सब लोग, लड़का और लड़की सब लोग मिलके खूब मेहनत कीजिए तो आपका काम हो जाएगा, और नहीं तो आप ये समझ लीजिए रेलवे का दस गुना ज्यादा वैकेंसी है इलेक्ट्रीशियन से जिन्होंने ITI कर रखा है उनके लिए। तो आइए हम इस पर चर्चा करते हैं कि क्या मामला है, ये भर्ती कब तक आनी तय है, बिजली कंपनी 4000 पद बहाल करेगी, नियुक्ति जल्द। और ये वाला पोस्ट जो है ये नीतीश कुमार जी के अपने ऑफिशियल पेज से आया हुआ है। हर क्षेत्र में रोजगार की बहार, बिजली विभाग में 4000 पदों पर होगी नियुक्ति, और ये हिंदुस्तान का कटिंग है। 2018 में क्या हुआ था, सितंबर में नोटिफिकेशन आया था और नवंबर में एग्जाम हुआ था, यानी सितंबर में, सितंबर अक्टूबर नवंबर जब वैकेंसी आ जाएगी तो नोटिफिकेशन तीन महीने से ज्यादा का आपको समय नहीं मिलेगा। और ये कोर्स बहुत ही लंबा है, सात से आठ महीने का कोर्स है। तो मेरे दोस्त अब अगर हम चलें कि इसका पोस्ट नेम क्या है, असिस्टेंट ऑपरेटर आएगा, स्विच बोर्ड ऑपरेटर आएगा, जूनियर लाइनमैन आएगा, उसके बाद टेक्निकल ग्रेड फोर आएगा आपका, इसमें ये सारे पोस्ट हैं।
क्वालिफिकेशन क्या है? टेंथ पास और its equivalent from recognise institute, दसवीं पास होना चाहिए। ITI इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से एनसीबीटी या एससीवीटी से होना चाहिए। उसके बाद बीटेक और डिप्लोमा, सबसे बड़ी बात, ये आपका एएलपी का वैकेंसी आएगा तो उसमें बीटेक डिप्लोमा अलाउड है, लेकिन यहाँ बीटेक डिप्लोमा बिहार सरकार के किसी भी वैकेंसी में अलाउड नहीं है। जिसमें डिप्लोमा है उसमें बीटेक अलाउड नहीं है और जिसमें ITI है उसमें डिप्लोमा बीटेक दोनों अलाउड नहीं है। फिर हम चलते हैं एज लिमिट पर। मिनिमम एज लिमिट 18 है यूआर का, मैक्सिमम है सैंतीस, यूआर फीमेल का 18, 40, बीसी का 18, फिर 40, ईबीसी का मिनिमम 18, मैक्सिमम 40, एससी एसटी का 18 और 42, ये एज लिमिट है। तो मैक्सिमम एज वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सिलेबस की अगर हम बात करें, इलेक्ट्रीशियन से आपके 50 प्रश्न रहेंगे, कंप्यूटर से आपके 15 प्रश्न रहेंगे, जीके जीएस से 10 प्रश्न रहेंगे, रीजनिंग से 10 प्रश्न रहेंगे, हिंदी के 10 प्रश्न रहेंगे, इंग्लिश के 5 प्रश्न रहेंगे, टोटल 100 प्रश्न रहेगा और 100 मार्क्स का रहेगा। तो देखिए कहां कहां आपको दिक्कत होना है। ये इलेक्ट्रीशियन 50 नंबर, ये आपको अच्छे से पढ़ना होगा, इसका आपको टेस्ट भी बहुत सारा लगाना होगा। जैसे ही वैकेंसी आएगी इसके बहुत सारे टेस्ट हमारे यहाँ स्टार्ट हो जाएंगे, ऑनलाइन में भी और ऑफलाइन में भी। कंप्यूटर आपको अलग से पढ़ना होगा 15 नंबर का, तो जो भी बच्चा हमारा ये कोर्स लिया हुआ रहेगा उसको हम अलग से 15 नंबर उसी कोर्से में पढ़ा देंगे, उसको अलग से इसके लिए कोर्स लेने की जरूरत नहीं है। जो भी बच्चा इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का होगा उसका हम कंप्यूटर का क्लास अलग से करवा देंगे। फिर कहते हैं जीके जीएस की अगर हम बात करें तो जीके जीएस 10 नंबर का सब ऑलरेडी पढ़े हुए हैं, सब अलग अलग एग्जाम के लिए आप पढ़ रहे हैं, तो इसको अलग से पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। रीजनिंग को अलग से पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, हिंदी को अलग से पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। इंग्लिश अगर आपका दिल करता है तो पढ़िए, ना दिल करता है तो छोड़ दीजिए। यानी ये सब ऑलरेडी आपका कवर्ड है, यानी कि सिर्फ कंप्यूटर और इलेक्ट्रीशियन की बात होगी। तो जो बच्चा हमारे यहाँ इलेक्ट्रीशियन का किसी भी कोर्स में होगा उसको कंप्यूटर हम फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा देंगे। बताइए जीके जीएस आपको 10 नंबर के लिए पढ़ने की जरूरत है क्या? ऑलरेडी आप पढ़ रहे हैं। रीजनिंग आपको पढ़ने की जरूरत है क्या? एकदम नहीं। हिंदी आपको पढ़ने की जरूरत है क्या? एकदम नहीं। और इंग्लिश आप कितनों पढ़िएगा तो एक दो क्वेश्चन से ज्यादा नहीं बना पाइएगा। आप पंचानवे नंबर की तैयारी कीजिए, आपका काम बहुत आसानी से हो जाएगा। और हमारे यहाँ जिन बच्चों ने इसका कोर्स लिया हुआ है इलेक्ट्रीशियन के किसी भी कोर्स में वो है, चाहे वो एलपी टेक्नीशियन में हो या किसी भी कोर्स में, उसको पंद्रह नंबर का अलग से हम कंप्यूटर पढ़ा देंगे। लेकिन है क्या, इसकी तैयारी थोड़ी अलग है, एएलपी टेक्नीशियन के ट्रेड की तैयारी थोड़ी सी अलग है। आपको थोड़ा सा लेंदी में जाके नंबर ऑफ क्वेश्चंस डिस्कस करने होंगे, जिसका हम लोग अलग से प्रैक्टिस सेशन भी रखेंगे, जिसमें आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस डिस्कशन करवाए जाएंगे। तो अगर हम चलते हैं, यूआर का मिनिमम क्वालिफाइंग है, लेकिन मिनिमम क्वालिफाइंग का कोई मतलब नहीं है क्योंकि एक ही एग्जाम में मेरिट बनना है। उसके बाद ये जो न्यूमेरिकल है वो आपका 15 से 16 नंबर का रहेगा, थ्योरी आपका 34 से 35 नंबर का रहेगा। 15 नंबर का आपका न्यूमेरिकल रहेगा जो इन इन टॉपिक पे होगा, अल्टरनेटर पे, पावर जनरेशन पे, सिंगल फेज इंडक्शन मोटर पे, सिंक्रोनस मोटर आदि पर न्यूमेरिकल रहेगा। यानी 15 से 16 न्यूमेरिकल और 34 से 35 आपका थ्योरेटिकल क्वेश्चंस रहा है पिछले वर्ष में, लेकिन इसका इधर से उधर भी हो सकता है। हमारा जो बैच आ रहा है, हम ला रहे हैं आपके लिए बैच, वो ला रहे हैं मेरे दोस्त।
कब से, कितना तारीख से हम लोग बैच चला रहे हैं? सोलह एक दो हजार तेईस से, दो हजार चौबीस से हम लोग बैच चला रहे हैं। इसकी टाइमिंग आपको 16 तारीख को यूट्यूब कम्युनिटी में डाल दी जाएगी। 16 एक 2024 से हमारा नया बैच आरंभ हो रहा है, तो अगर आप जुड़ सकते हैं तो जरूर जुड़िए। आप जुड़िएगा कैसे? जुड़ने के लिए आप क्या कीजिए, आस ऑफिशियल ऐप डाउनलोड कीजिए, आस ऑफिशियल ऐप डाउनलोड कीजिए, रजिस्टर्ड कीजिए। अगर रजिस्टर्ड वेरीफाई ओटीपी वगैरह कर लीजिए और यहाँ पर आप पेड क्लास में आ जाइए। पेड क्लास में जब आप आइएगा तो पेड क्लास में आपको हमारा ये जो कोर्स है वो दिखेगा, बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड का। ये यहाँ पर पेड क्लास, ये सब रजिस्ट्रेशन करने के बाद यहाँ पर आपको पेड क्लास में दिखेगा। यहाँ यहाँ पर टेक्निकल क्लास में भी आपको दिखेगा, या आप और थोड़ा सा इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा तो जेई वगैरह ITI वाले सेक्शन में भी आपको दिख जाएगा। तो आप जब जाइएगा ये कोर्स आपको बारह सौ निन्यानवे रुपया पड़ेगा। बारह सौ निन्यानवे में हम आपको इलेक्ट्रीशियन एंड कंप्यूटर दोनों हम आपको करवा देंगे। और जीके जीएस ऑलरेडी आपने पढ़ रखा है, उसके लिए एकदम हेक्टिक नहीं हो रहा है। रीजनिंग के लिए एकदम हेक्टिक होने की जरूरत नहीं, हिंदी के लिए एकदम हेक्टिक होने की जरूरत नहीं। लेकिन हम कोशिश करेंगे ये बारह सौ निन्यानवे वाला कोर्स है, इसमें हिंदी हम आपको उपलब्ध करवा दें रिकॉर्डेड, और ये बाकी तो आपका बारह सौ निन्यानवे कंप्यूटर हम आपका लाइव पढ़वा देंगे। कब पढ़वाएंगे तो एकदम जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा कंप्यूटर की क्लास लग जाएगी और ट्रेड हम आपको पढ़ा देंगे। अगर हमारी कलम पे विश्वास हो तो आप बारह सौ निन्यानवे रुपए पे करके हमारे कोर्स के साथ जुड़ सकते हैं आस ऑफिशियल ऐप डाउनलोड करके। और उम्मीद करते हैं मेरे दोस्त निगेटिव विचारधारा से आप दूर होइएगा, क्योंकि आपको भी पता है कि बिहार सरकार बहुत तेजी से एग्जाम लेगी, मतलब धाई धाई एग्जाम लेगी। आपको भी पता है बहुत कम समय मिलने वाला है चूंकि चुनाव है, तो इसलिए अभी से आपको लगना चाहिए। बाकी आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कीजिए और उम्मीद करेंगे इतनी वैकेंसी है जितने बच्चे नहीं हैं। आप एक लाइन में आप समझ लीजिए, अगर 4000 वैकेंसी आती है तो उतने बच्चे नहीं होंगे जो सही से तैयारी कर रहे होंगे। इसलिए खूब मन लगा के पढ़िए और उम्मीद करेंगे कि हम आपको आपके मुकाम तक पहुंचा पाएं। Thank you very much, love you all, नमस्कार।